Hello everyone, welcome to Success with Rai Academy. हाल ही में नीति आयोग द्वारा INDIA INNOVATION INDEX 2022 जारी किया गया है और इस बार ये रिपोर्ट तीन कैटेगरी में जारी किया गया है। तीनों कैटेगरी को हम देखेंगे और इस रिपोर्ट को पूरा एनालिसिस करेंगे कि ये रिपोर्ट क्यों प्रदर्शित की जाती है और किस आधार पर प्रदर्शित की जाती है, ये किस क्रम की रिपोर्ट थी, इन सभी बातों को आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि INDIA INNOVATION INDEX 2022 किसके द्वारा जारी किया जाता है। तो ये जारी किया जाता है नीति आयोग द्वारा। नीति आयोग द्वारा ये रिपोर्ट तैयार की जाती है, जारी की जाती है और यह इसका तीसरा संस्करण था। इससे पहले जो दो संस्करण पेश किए गए हैं वो अक्टूबर 2019 में जो पेश किया गया था वो पहला संस्करण था, दूसरा संस्करण जनवरी 2021 में जारी किया गया है और ये तीसरा संस्करण जुलाई 2022 में जारी किया गया है। ये रिपोर्ट देश के नवाचार विश्लेषण यानी इस देश में यानी भारत में नया क्या हो रहा है उसके बारे में बताता है, क्या क्या नई टेक्नोलॉजी अपनाई जा रही है, किस तरीके से नए उद्योग लगाए जा रहे हैं, उसका प्रभाव क्या पड़ रहा है भारतीय अर्थव्यवस्था पर या समाज पर, इसका विश्लेषण इस रिपोर्ट में किया जाता है। नवाचार क्षमताओं और पारिस्थितिकी तंत्र की पड़ताल भी इस रिपोर्ट में की जाती है। उसके बाद अभी तक 36 संकेतों को लिया जाता था। देखिए कई संकेत अलग होते हैं, शिक्षा का, स्वास्थ्य का और इंफ्रास्ट्रक्चर का, स्वास्थ्य सुविधाओं का, शिक्षा की व्यवस्था का, इस तरीके के कई संकेत होते हैं। यानी टोटल 36 संकेतों को अभी तक लिया जाता था, यानी पहली रिपोर्ट और दूसरी रिपोर्ट जो थी 2019 और 21 की। अब 2022 में इस बार छत्तीस सॉरी छाछठ छाछठ संकेतकों को इसमें ऐड किया गया है, यानी कि जोड़ा गया है, टोटल छाछठ संकेत। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को उनके प्रदर्शन की तुलना करने के लिए 17 प्रमुख राज्यों, 10 पूर्ववर्ती और पहाड़ी राज्यों और 9 केंद्र शासित प्रदेशों और शहरों में इसको वर्गीकृत किया गया है। यानी कि इस रिपोर्ट की तीन कैटेगरी बनाई गई हैं, पहला राज्य, दूसरा पूर्ववर्ती राज्य और पहाड़ी राज्य और तीसरा केंद्र शासित, केंद्र शासित राज्य। तीन कैटेगरी में इसको बांटा गया है। अगर हम बात करें तो ये जो सूचकांक हैं, जितने भी कैटेगरी में सूचकांक दिए जाते हैं वो सात स्तंभ पर आधारित होते हैं, यानी कि सेवन, सेवन पिलर्स होते हैं इसके, जिसमें पांच जो पिलर होते हैं वो सक्षम स्तंभ इनपुट को, यानी कि कितना आ रहा है उसको मापते हैं। उसके बाद जो दो प्रदर्शन स्तंभ हैं वो आउटपुट, आपका प्रदर्शन कैसा है, आप कितना आउटपुट दे रहे हैं या उद्योग कितना आउटपुट दे रहा है, कोई योजना कितनी आउटपुट दे रही है, उसको मापते हैं। तो ये टोटल सात स्तंभ होते हैं। सर्वेक्षण में जिन संकेतकों का उपयोग किया जाता है उसमें शिक्षा का स्तर, गुणवत्ता आदि जैसे मानक शामिल किए जाते हैं।
पीएचडी छात्रों की संख्या और ज्ञान का और गहन रोजगार, यानी कि जो संकेतकों में जिस तरीके रिपोर्ट कैसे तैयार की जाती है उसमें पीएचडी के कितने छात्र हैं, उनका क्या ज्ञान स्तर है और वो रोजगार की तरफ उनको कितना रोजगार मिला, ये सब बातें रिपोर्ट तैयार करने में सहायक होती हैं। इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी में नामांकन कितने लोगों ने इनरोल कर रखा है अपने आप को, अत्यधिक कुशल पेशेवरों की संख्या यानी कि कितने मैच्योर कुशल हैं, कुशल कारगर हैं या कितने लोग अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं, जानकार हैं, ये सारी बातें इस रिपोर्ट को तैयार करने में सहायक होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें कि अनुसंधान और विकास गतिविधियों में निवेश एवं दायर दायर पेटेंट तथा ट्रेडमार्क आवेदनों की संख्या, यह भी एक आधार होता है रिपोर्ट को तैयार करने के लिए। इंटरनेट सब्सक्राइबर कितने हैं इस समय भारत में, यह आधार होता है। और प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का अंतर्वाह यानी कि कितना एफडीआई भारत में आया है और कारोबारी माहौल कैसा रहा, सुरक्षा और कानूनी प्रावधान कैसे रहे, ये सभी बातें इस रिपोर्ट को तैयार करने में काफी मदद करते हैं, यानी कि इनको आधार बनाया जाता है। अब उन राज्यों को बारे में जान लेते हैं जिन्होंने अपने अपने कैटेगरी में प्रथम स्थान हासिल किया है। जैसे कि कर्नाटका ने 18.01 अंक के साथ राज्यों में प्रथम स्थान हासिल किया है। दूसरा स्थान है तेलंगाना का, जिन्होंने 17.66 अंक हासिल किए हैं और ये दूसरे स्थान पर रहा। तीसरे स्थान पर हरियाणा, जिन्होंने 16.35 अंक हासिल किए हैं। तो ये प्रमुख राज्यों में तीन कैटेगरी हो गई टॉप की, तीन क्रम हो गए टॉप के, जैसे कर्नाटक पहले पे और तेलंगाना दूसरे पे और हरियाणा तीसरे पे। कर्नाटक की सफलता का जो श्रेय है वो एफडीआई को जाता है, क्योंकि कर्नाटक ने इधर हाल फिलहाल में यानी कि पिछले साल एक साल में काफी एफडीआई अर्जित करी है और एफडीआई को आकर्षित करने में या फिर उसके उच्च स्तरीय प्रदर्शन और बड़ी संख्या में उद्यम पूंजी सौदों को भी हासिल किया, जिसकी वजह से इन्होंने प्रथम रैंक हासिल की है। अगर हम अब खराब प्रदर्शनों की बात कर ले तो बिहार जो पंद्रहवें स्थान पर रहा उसको ग्यारह दशमलव अट्ठावन अंक मिले। सोलहवें स्थान पर उड़ीसा रहा जिसको ग्यारह दशमलव बयालीस अंक मिले और सबसे नीचे इस पायदान पर रहा छत्तीसगढ़ जिसको दस दशमलव सत्तानवे अंक हासिल हुए हैं और ये सत्रहवें नंबर पर रहा है। उसके बाद हम पहाड़ी और पूर्व पूर्वी राज्यों का जो क्रम है उसको देख लेते हैं। पहले स्थान पर है मणिपुर। मणिपुर को अंक मिले हैं उन्नीस दशमलव सैंतीस प्रतिशत, पहाड़ी राज्य भी हैं ये। उत्तराखंड जिसे दूसरा स्थान हासिल हुआ है पहाड़ी राज्यों में और इसके अंक हैं सत्रह दशमलव सड़सठ प्रतिशत, सॉरी अंक हैं ये। तीसरा स्थान मिला है मेघालय को जो सोलह अंकों के साथ तीसरे स्थान पर है। सबसे अंतिम स्थान पर यानी दसवें स्थान पर है नागालैंड जिसको ग्यारह अंक मिले हैं। हालाँकि मणिपुर को मेघालय कर्नाटका से ज्यादा अंक मिले हैं, लेकिन ये पहाड़ी एरिया की बात हो रही है।
उसके बाद हम जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनके बारे में जान लेते हैं। केंद्र शासित प्रदेश में पहला स्थान चंडीगढ़ का है। इसको सबसे हर कैटेगरी में अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा अंक मिले हैं सत्ताईस दशमलव अट्ठासी। दूसरे स्थान पर दिल्ली है जो जिसको 27 अंक मिले हैं, और तीसरे स्थान पर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जिसे सत्रह दशमलव उनतीस अंक प्राप्त हुए हैं और यह तीसरे स्थान पर है। अगर हम सबसे अंतिम स्थान पर बात करें तो लद्दाख है। अगर हम बात करें तो औसतन देश ने औसतन देश ने ज्ञान कार्यात्मक स्तंभ यानी कि नॉलेज वर्कर पिलर में उतना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया जितना मानव पूंजी स्तंभ ह्यूमन कैपिटल पिलर में किया हुआ है। अब यह रिपोर्ट तैयार करी है नीति आयोग ने, तो हम नीति आयोग के बारे में जान लेते हैं। नीति आयोग जिसकी स्थापना योजना आयोग, पंचवर्षीय योजना जो बनाती थी, योजना आयोग के स्थान पर की गई थी। इसका फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India. कई बार पूछा गया था ये जब नया नया बना था ये। इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को की गई थी। इसके सदस्यों के बारे में जान लीजिए, एक पूर्णकालिक अध्यक्ष होता है, पांच पूर्णकालिक सदस्य होते हैं, दो अंशकालिक सदस्य होते हैं। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री परिषद के चार सदस्य भी इसमें शामिल होते हैं। वर्तमान में अध्यक्ष यानी कि इसके अध्यक्ष, नीति आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं जो वर्तमान में नरेंद्र मोदी हैं, उपाध्यक्ष सुमन बेरी हैं और सीईओ हैं परमेश्वरन अय्यर। तो ये नीति आयोग द्वारा जारी की गई INDIA INNOVATION INDEX यानी नवाचार सूची थी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो से संबंधित आपके कोई डाउट्स हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।